दरगा की दहलीज पर दिवाली के दीपक जी हैं हम बात करें कौमी एक्ता और सामपरदाइक सोहाद का संदेश देने वाली दिपावली की खबर जुन्जुनू से है जहां पर कमरुदीन शाह दरगा की चौखर दिवाली के दिन मिट्टी से बने दीपो की रोशनी से जंग मगाती है और साथ में ही होती है आतिशवाजी वहाँ पर तो दिपावली के दिन मुस्लिम भाईयों ने जमकर आतिशवासी करके सामपर्दाइक सोहाद का संदेश दिया कमरुदीन शाह दरगा के गदीन सीन एजाज नभी बताते हैं तकरीबन 250 साल पहले सूफी संद कमरुदीन शाह हुआ करते थे जिनकी संद चंचल नात जी के साथ गहरी दोस्ती थी तो दोनों मिलने के लिए जब दरगा और आश्रम से निकलते थे तो एक गुफा के जरिये मिलते थे इतना ही नहीं दोनों का एक ही संदेश था जुन जुनुन में सामपर्दाइक सोहाद और कौमी एक्ता बनाई रखना इसमें सरीक होते हैं मिलके हम तेवार मनाते हैं दिये जलाते हैं फुल जड़ी पटा के तारा जंडी मोंबत्ती ये जलाते हैं एक दूसरे को गड़े मिलके मिठाई खुलाते हैं हमारा जुन जुनु जिला जिसमें खास तोर से पुराने जमाने से चली आ रही है परंपरा जिसके तहट सर्वे समाज के लोग एक साथ मिलके चैवों हिंदू हों चैशे मुस्लीम हों चैशे और किसी धर्म के लोग एक साथ मिलके सभी कारिकरमों को त्यवानों को मनाते है हम दिवाली पर पटाके जलाते हैं मिठाईया खाते हैं और हम बहुत सारे पटाके जलाते हैं बहुत अच्छा लगता है बहुत जादा जैपुर से हाँ दिवाली के लिए भी आते हूं